Good morning students, welcome back to computer science exam crack channel. तो आज हम इस वीडियो में यूनिट टू स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे बच्चों Programming से रिलेटेड Programming के बेसिक फंडास। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा सी का डिस्कशन करेंगे और फिर हम करेंगे पाइथन का, ठीक है। क्योंकि जो आपका यूनिट टू है उसमें सी का इंट्रोडक्शन है, सी प्लस प्लस का इंट्रोडक्शन है और फिर पाइथन का है बच्चों। तो यहाँ पर मैं कोशिश करूंगी सी का कराने की, फिर हम पाइथन शुरू करेंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं बेसिक फंडामेंटल्स ऑफ Programming से। तो ये क्या है आपका यूनिट टू, जिसके अंदर आपको क्या करना है, Programming एंड algorithm. ये आपका चैप्टर वन है, यूनिट वन का चैप्टर वन, ठीक है। अब इसके अंदर सबसे पहले आपको फंडामेंटल्स पढ़ने पड़ेंगे Programming के, जो कि एग्जाम में भी आपसे पूछे जाते हैं। तो बच्चों कोई भी Programming लैंग्वेज स्टार्ट करने से पहले या कोई भी प्रोग्राम लिखने से पहले आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। देखो सबसे पहले तो किसी भी प्रोग्राम को जब आप लिखते हैं ना, उससे पहले आपको algorithm की ज़रूरत होती है, ठीक है। सेकंड आपको ज़रूरत पड़ती है flowchart की। एंड थर्ड, जब आप स्टेज पर पहुंचते हैं, यहाँ पर आप Programming करते हैं। तो पहले तो आप इनका मतलब जान लीजिएगा कि algorithm क्या है, flowchart क्या है। Algorithm क्या होता है बच्चों, ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है, ठीक है। तो किसी भी चीज को करने के लिए जो स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं उनको हम algorithm कहते हैं, ठीक है। ये लैंग्वेज इंडिपेंडेंट होते हैं, किसी भी Programming लैंग्वेज के अंदर नहीं लिखी जाते। प्लीज कीप इन माइंड। क्या होगा कि algorithm क्या होते हैं, ये लैंग्वेज इंडिपेंडेंट होते हैं, मतलब ये किसी भी लैंग्वेज पे डिपेंड नहीं करते हैं, ये जर्नल ही लिखे जाते हैं। जैसे एक नॉर्मल एग्जांपल दे लेते हैं हमारी रियल लाइफ का कि अगर आपको चाय बनाने के लिए बोल दिया जाए तो चाय के लिए जितने आप स्टेप्स लेंगे कि आप उठकर जाएंगे, फिर आप <clears throat> बर्तन लेंगे चाय बनाने का, पानी डालेंगे, ठीक है, गैस ऑन करेंगे, उसके बाद आप पानी अपना जो बर्तन है पानी वाला वो रखेंगे, उसके बाद आप जो चाय पत्ती डालेंगे, चीनी डालेंगे, ठीक है, बॉयल आने देंगे, उसके बाद आपकी जो है आप मिल्क डालेंगे, फिर बॉयल आने देंगे, उसके बाद आपकी चाय जो कंप्लीट हो जाएगी, उसको फिर आप छान के कप में डाल देंगे। यही एक प्रोसीजर होता है ना जनरल लाइफ का चाय बनाने का। तो यही ऐसा ही प्रोसीजर आपको algorithm बताता है कि जब आप कोई भी प्रोग्राम बनाते हो उससे पहले आप उसके स्टेप्स क्लियर कर लो कि आपको एक स्टेप के बाद दूसरा स्टेप क्या लेना है। तो ये algorithm होता है बच्चों। क्वेश्चन जो आएगा यहाँ पर, एक तो आपसे सिंपल डेफिनेशन पूछी जाएगी, ठीक है। अब मैंने आपको इस तरीके का एग्जाम्पल दे दिया कि आप रियल लाइफ में एग्जाम डेफिनेशन आपसे कोई भी पूछी जाए ठीक है, किसी भी तरीके से आपको मोल्ड करके पूछी जाए आप गलत नहीं करेंगे। दूसरा जो क्वेश्चन बनता है ये बनता है आपका algorithm क्या लैंग्वेज डिपेंडेंट होते हैं? आप बोलेंगे नहीं, ये लैंग्वेज इंडिपेंडेंट होते हैं, यानी कि इनको लिखने के लिए किसी भी आपको लैंग्वेज की जरूरत नहीं पड़ती। लैंग्वेज का मतलब यहाँ पर है Programming लैंग्वेज का, ठीक है, किसी भी लैंग्वेज में आपके एल्गोरिथम्स नहीं लिखे जाते हैं। उसके बाद है बच्चों flowchart. अब flowchart क्या करता है, ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। क्या है ये? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किसकी? ऑफ एन algorithm. जो आपने algorithm लिखा था स्टेप्स में उसको आपने ग्राफिक्स वे में रिप्रेजेंट कर दिया, या आप बोल सकते हैं पिक्टोरियल वे में रिप्रेजेंट कर दिया। पिक्टोरियल वे में आपने उसको रिप्रेजेंट कर दिया, ये आपका, अ, ये हो जाएगा flowchart हो जाएगा, ठीक है। इसके कुछ सिंबल्स हैं flowchart के जो हम आगे करेंगे। तो पहले जो हम डिस्कस करेंगे ना बच्चों, कंप्लीटली algorithm के ऊपर करेंगे। जो थर्ड पार्ट है ना बच्चों, वो Programming का। Programming का आपको पता है कि जब आपके पास स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर आपको समझ आ गया, आपने उसके ग्राफिकल वे में भी एक क्लियर कट एक पिक्चर बना लिया कि किस तरीके से आपका प्रोग्राम जो है फ्लो करेगा। flowchart क्या बनाता है? फ्लो बताता है कि how your program will be flowed from one position to another position या one step to another step, ठीक है। उसके बाद आपको किसी लैंग्वेज की जरूरत पड़ेगी, जैसे आप पढ़ेंगे सी, सी प्लस प्लस और पाइथन। ये तीन लैंग्वेज हैं जो आपके NCERT के सिलेबस में हैं बच्चों, ठीक है। तो आपका जो algorithm है और flowchart है दोनों ही लैंग्वेज इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। Algorithm में स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है, अभी मैं आपको एग्जांपल के से क्लियर कर दूंगी। और flowchart क्या होता है, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन होती है, अगेन ये लैंग्वेज इंडिपेंडेंट होता है। थर्ड स्टेप में आप के पास जब क्लियर कट आइडिया हो जाता है algorithm का और flowchart का, तब आप प्रोग्राम लिखते हो, ठीक है। वो किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज में यूज करके आप उसका प्रोग्राम लिखते हो, तो जिसको आप Programming कहते हैं। तो आप जो बच्चे हम स्टार्ट करेंगे वो करेंगे हम algorithm से, फाइन। अब हम पढ़ेंगे कि how many ways to execute a program, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, कितने तरीके से आप एक प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं या कितने तरीके से आप किसी algorithm को लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री वेज हैं बच्चों, तीन तरीके से आप किसी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं। एक है आपका सीक्वेंस स्टेटमेंट, यानी कि वन बाय वन। जैसे मैंने बोला आपको कि आप क्या करेंगे यहाँ पर कि स्टार्ट करो, स्टेप वन है आपका स्टार्ट, ठीक है। स्टेप टू है आपका प्रिंट हेलो ठीक है, और स्टेप थ्री है आपका स्टॉप। ठीक है, तो ये algorithm क्या हो गया कि हेलो प्रिंट कराने का algorithm हो गया कि आपने क्या किया, पहले आपने स्टार्ट किया, उसके बाद आपने प्रिंट कराया, उसके बाद आपने स्टॉप किया। तो ये सीक्वेंस है वन आफ्टर अनदर। क्या बोलेंगे इसको? वन आफ्टर अनदर, एक के बाद एक स्टेप जो होता है आपका सीक्वेंस स्टेटमेंट होता है। अब है बच्चों सिलेक्शन स्टेटमेंट। सिलेक्शन स्टेटमेंट क्या होती है? ये पर्टिकुलर सेलेक्ट करने के काम आती है। जैसे आप क्या करेंगे, मान लो एक एग्जांपल ले लेते हैं कि आपको चेक करना है कि वेदर दिस पर्टिकुलर बॉय और girl is eligible for vote और नॉट। ठीक है, आपको चेक करना है कि कोई आपके पास बच्चा आया और वो कहता है कि मैं आप एलिजिबल हूँ वोट के लिए, तो आप उसको कैसे चेक करेंगे? <laughs> अब आपको पता है कि वोट डालने की जो एज है वो 18 है, आपको उसकी एज चेक करनी पड़ेगी। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर, इसके लिए बता रही हूँ मैं सिलेक्शन के लिए आपने यहाँ पे स्टेप लिखा, स्टेप वन। स्टेप वन आपका हमेशा ही स्टार्ट का होगा, ये algorithm लिख रही हूँ बच्चों स्टेप बाय स्टेप। अगला जो स्टेप होगा टू, क्या करेंगे आप, एज पूछेंगे, एंटर एज। ठीक है, आप एज पूछेंगे of the child, of the child, किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट जो बच्चा आया आपके पास, आपने उसकी एज पूछी। अब आपने उस एज को चेक किया कि if age greater than 18, अगर एज ग्रेटर देन 18 है तो क्या हो जाए, स्टेप फोर में प्रिंट हो जाए एलिजिबल। ठीक है, क्या हो जाए, प्रिंट हो जाए एलिजिबल। नहीं तो क्या हो बच्चों, अगर ये आपकी स्टेटमेंट फॉल्स है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे स्टेप फाइव, एल्स, एल्स, एल्स में आप प्रिंट कर दें यहीं पे, एल्स प्रिंट हो जाए आपका नॉट एलिजिबल। ठीक है, तो यहाँ पर आपने क्या किया, और लास्ट स्टेप कर लो एक बार यहाँ पे स्टॉप। ठीक है, तो यहाँ पे आपने एक पर्टिकुलर जो चाइल्ड आपके पास आया, आपने उसकी एज पूछी, उस एज को चेक किया, सेलेक्ट किया। ठीक है, ये सिलेक्शन आपने कंडीशन लगाई कि whether this particular child is eligible for vote और नॉट। वो कैसे चेक करेंगे, आप चेक करेंगे एज से। If age is greater than 18 तो वो एलिजिबल है, नहीं तो वो नहीं है, आपने सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, तो ये है आपका सिलेक्शन स्टेटमेंट। जो थर्ड टाइप होती है बच्चों, ये होती है आइट्रेशन। आइट्रेशन स्टेटमेंट बोल सकते हैं या आप इसको बोलते हैं रिपीटिटिव। क्या बोलते हैं, रिपीटिटिव। रिपीटिटिव, रिपीटिटिव का मतलब क्या है, जो चीज आपको बार बार करनी है।
ठीक है, जो चीज़ आपको बार बार करनी है उसको हम आइट्रेशन बोलते हैं या फिर हम उसको रिपीटेटिव बोलते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब हम स्टार्ट करते हैं आइट्रेशन स्टेटमेंट के बारे में। यस स्टूडेंट, अब हमारे पास नेक्स्ट क्या है, आइट्रेशन। जो थर्ड वे था आपके प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने का वो आइट्रेशन था। और क्या बताया था मैंने, रिपीटेटिव, यानी कि रिपीट करना बार बार उन्हीं स्टेटमेंट को। तो एक तो डेफिनेशन आप याद कर लो इसकी कि certain set of statements are executed again and again based upon the conditional test. किसी पर्टिकुलर कंडीशन को चेक करके आप उन स्टेटमेंट्स को बार बार अगर एग्जीक्यूट करते हो एक पर्टिकुलर सेट ऑफ स्टेटमेंट्स को, तो उसको हम क्या बोलते हैं, आइट्रेशन बोलते हैं या रिपीटेटिव बोलते हैं। और जो हम Programming लैंग्वेज में भी बोलते हैं बच्चों, उसे हम लूप बोलते हैं। तो लूप क्या होता है बच्चों कि आपको यहाँ पे आपको कंडीशन लगा दी, ठीक है, अभी मैं एग्जांपल दूंगी, while I less than equal to N, ठीक है, यहाँ पर आपने एक कंडीशन लगा दी है, जब तक आई की value less than equal to N नहीं हो जाती, और यहाँ पर आई की वैल्यू स्टार्टिंग में मैंने मान लिया वन है, ठीक है, तो आप क्या करो, वन है और एन की वैल्यू आपने मान ली फाइव है, ठीक है, यूजर से आपने एंटर करा लिया फाइव है। अब आप क्या करेंगे, जब तक आई की value less than equal to N रहते तो क्या हो जाए, प्रिंट कर लो बच्चों, प्रिंट एन आई, ठीक है, आई प्रिंट हो जाए और फिर I equal to I plus one हो जाए, या फिर आप इसको लिख सकते हो इंक्रीमेंट इन आई, क्योंकि अभी मैं आपको Programming नहीं सिखा रही हूँ इसलिए हम थोड़ा algorithm की फॉर्म में भी बात करेंगे। Increment one by, increment I by one, ठीक है, और यहाँ पर आपने इसको बंद कर दिया, ठीक है। तो इस लाइन का क्या मतलब होगा, जब तक आई की वैल्यू एन से कम है, ठीक है, तो स्टार्टिंग में आई की वैल्यू वन थी, फिर इसने आई की वैल्यू वन थी, ये आपकी आपको पता है कि एन की वैल्यू फाइव है, तो पहले ये वन को प्रिंट करा देगा, उसके बाद ये इंक्रीमेंट कर देगा आई की वैल्यू। अब आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे टू हो जाएगी। अब फिर नेक्स्ट टाइम ये टू प्रिंट करा देगा, उसके बाद ये थ्री कराएगा, ठीक है, फिर ये फोर कराएगा। जब आप फाइव पर आ जाओगे ना, तो जैसे five less than equal to five, five के इक्वल है, तो आप यहाँ पे फाइव प्रिंट करा देंगे। और नेक्स्ट टाइम जब इंक्रीमेंट होगा ना बच्चों, तो आई की वैल्यू आपकी सिक्स हो चुकी होगी और एन की वैल्यू तो आपकी फाइव थी, और ये कंडीशन जो है आपकी फॉल्स हो जाएगी और आप लूप से बाहर निकल जाएंगे। तो ये जो सेट ऑफ स्टेटमेंट्स हैं ये आपको एक से ज़्यादा बार एग्जीक्यूट करनी है। यही मैंने लिखा, certain set of statements are executed again and again. ये वाली है सर्टेन सेट ऑफ स्टेटमेंट, बार बार एग्जीक्यूट करना है based upon the conditional test. ये है आपका कंडीशनल टेस्ट।
ठीक है बच्चों, आई होप कि क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा अभी तक, algorithm क्या है और कितने तरीके से आप अपने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो तीन तरीके बताए मैंने। एक सीक्वेंस बताया जिसमें वन आफ्टर अनदर स्टेटमेंट्स जो है आपके एग्जीक्यूट होंगे। फिर बताया मैंने यहाँ पर सिलेक्शन, सिलेक्शन में आपने यहाँ पे कंडीशन लगा दी, कुछ क्राइटेरिया फिक्स कर दिया कि इस क्राइटेरिया में अगर आप सेलेक्ट हो तो आप ये काम करेंगे, अदरवाइज आप नहीं करेंगे। तीसरा क्राइटेरिया बता दिया आपका आइट्रेशन का, या आप उसको रिपीटेटिव बोल सकते हैं। उसका मतलब क्या है कि कुछ सर्टेन सेट ऑफ स्टेटमेंट्स को आपको बार-बार एग्जीक्यूट करना है कंडीशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, जब तक आपकी कंडीशन ट्रू रहती है तब तक वो काम है जो आप बार-बार करते जाएंगे। जैसे ही कंडीशन आपकी फॉल्स हो जाएगी आप उस काम से बाहर निकल जाएंगे। ठीक है, तो ये आपका रिपीटेटिव था, आइट्रेशन था, और जिसको आप टेक्निकल टर्म में लूप कहते हैं। ठीक है, आई होप क्लियर हो गया। अब हम करेंगे बच्चों flowchart. flowchart में हम पढ़ेंगे flowchart के डिफरेंट सिंबल्स, कौन-कौन से सिंबल्स होते हैं वो हम यहाँ पर स्टडी कर लेंगे, ताकि हम जो नेक्स्ट वीडियो होगा हमारा वो हमारा सी का हो जाएगा। ठीक है, यस स्टूडेंट, अब ये flowchart के मैंने कुछ सिंबल्स ड्रॉ किए हैं। अब ये जो सिंबल है ओवल शेप, ये किस लिए यूज होता है? ये होता है बच्चों स्टार्ट और स्टॉप करने के लिए। आपने देखा होगा ना algorithm के अंदर हम फर्स्ट स्टेप जो होता है हमारा स्टार्ट का होता है और लास्ट स्टेप क्या होता है, स्टॉप का होता है। तो उसको आप flowchart में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, उसको आप ओवल शेप से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, उसके बाद ये वाला है बच्चों पैरेललोग्राम। ठीक है, अब पैरेललोग्राम में हम क्या दिखाते हैं, ये दिखाते हैं हम इनपुट और आउटपुट। जब आपको यूजर से इनपुट लेनी है या आपको आउटपुट शो करनी है, अभी मैं एग्जांपल लूंगी उसमें आपको क्लियर कर दूंगी। ठीक है, आउटपुट है उसको आप पैरेललोग्राम से शो करेंगे। थर्ड जो सिंबल है इसको हम प्रोसेसिंग सिंबल बोलते हैं बच्चों। प्रोसेसिंग का मतलब क्या है, कोई कैलकुलेशन का अगर आपको काम करना हो तो आप यहाँ पर इस सिंबल का यूज करेंगे। जैसे आपको एडिशन करना है c equal to A plus B, तो जो कैलकुलेशन का काम होगा आपका इस सिंबल में होगा। अगला है आपका डिसीजन। डिसीजन, ठीक है, अगर आपको डिसीजन लेना, जैसे सिलेक्शन स्टेटमेंट में हमने लिया था ना, इफ ये कंडीशन हो जाएगी, एल्स में दूसरी कंडीशन हो जाएगी, तो उस टाइप के डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट्स के लिए क्या है, आपकी डायमंड शेप है।
ये स्टूडेंट, अब नेक्स्ट सिंबल क्या आता है हमारे पास, फ्लो का आता है। फ्लो क्या दिखाता है, जब आप एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे मूव करते हैं ना, वो फ्लो के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। और लास्ट सिंबल क्या है बच्चों, छोटा सा जो मैंने सर्कल बनाया है, इसका मतलब है कनेक्टर। कनेक्ट करने के लिए ये काम आता है।
और कनेक्ट करने के लिए कैसे काम आता है कि इसमें हम क्या करते हैं कि एक पेज पे जैसे हमारा flowchart बना रहे थे, वहां पर पूरा flowchart नहीं आया, तो हमने क्या किया, नेक्स्ट पेज पर आपको लेकर जाना पड़ेगा, तो आप क्या करेंगे, कनेक्टर लगाएंगे। ठीक है बच्चों, ये थे आपके flowchart के सिंबल्स। अब हम एग्जाम्पल्स सीखेंगे।
यस स्टूडेंट, अब हम क्या करेंगे, जो हमारा फर्स्ट था ना एग्जीक्यूशन का वे क्या था, सीक्वेंशियल स्टेटमेंट, जिसको मैंने algorithm में भी रिप्रेजेंट करके बताया था, और यहाँ पर भी flowchart में हम इसका कैसे यूज करेंगे वो भी मैं बता रही हूँ। सीक्वेंशियल का मतलब वन आफ्टर अनदर। आपको एक flowchart ड्रॉ करना है, ड्रॉ अ flowchart, ध्यान से सुनना इस चीज को, draw a flowchart for calculating, for calculating simple interest. ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के लिए आपको एक flowchart बनाना है। वो कैसे बनाना है देखो, फर्स्ट स्टेप क्या होगा, स्टार्ट करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करने के बाद बच्चों हमारे पास नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, इनपुट के लिए पैरेललोग्राम बताया था ना मैंने। यहाँ पर आप क्या करेंगे, एंटर, प्रिंसिपल, रेट और टाइम। ठीक है, तीनों चीज एंटर कर देंगे। उसके बाद प्रोसेसिंग के लिए क्या बताया था, एक रेक्टेंगल बताई थी। यहाँ पे आप सिंपल इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, principal into rate into time upon hundred, तो ये आपका सिंपल इंटरेस्ट आ जाएगा। अब आपको क्या करना, प्रिंट भी करना। प्रिंट का मतलब क्या है, आउटपुट भी दे रहे हो। ये आपका पैरेललोग्राम है। ठीक है, मेरी ड्राइंग ज़्यादा अच्छी नहीं है बच्चों। अब उसमें हमने क्या किया, यहाँ पे लिख दिया प्रिंट एस आई, और उसके बाद है ये बच्चों लास्ट स्टेप हो जाएगा स्टॉप का। तो ये क्या है, सीक्वेंशियल भी है, हमने यहाँ पर सिंबल्स भी यूज की है। इनपुट आउटपुट के लिए पैरेललोग्राम बताया था, ये वाला इनपुट है और ये वाली आउटपुट है। कैलकुलेशन के लिए मैंने प्रोसेसिंग बताया था। डिसीजन यहाँ पर हम ले नहीं रहे हैं। ठीक है, और जो कनेक्टर है, कनेक्टर की हमें जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा प्रोग्राम जो flowchart जो बहुत छोटा सा है। अब हम अगला जो करेंगे वो करेंगे हम सिलेक्शन का। अब हम जो अगला है हमारे पास सिलेक्शन का। सिलेक्शन में क्या होगा, एक कंडीशन डाल देते हैं। कंडीशन क्या होगी कि आपको आइडेंटिफाई करना, आपके पास दो नंबर गिवन है, आपको आइडेंटिफाई करना कि which one is bigger than another. ठीक है, तो आपको क्वेश्चन क्या मिला, draw a flowchart to identify, identify which number is greater या which number is bigger than another. ठीक है, बिटवीन टू नंबर, दो नंबर के बीच में, जिससे ज़्यादा नहीं ले रहे हम, दो नंबर ही ले रहे हैं, ठीक है। तो दो नंबर आपको गिवन है, मान लो आपको चार और पाँच गिवन है, आपको ये बताना है कि बड़ा कौन सा है। वैसे तो हमें नजर आ रहा है पाँच बड़ा है, ठीक है। तो इसके लिए हम flowchart बनाते हैं बच्चों। flowchart में देखो हम क्या करेंगे, हमने लगाया यहाँ पे स्टार्ट, ठीक है, स्टार्ट लिखा। स्टार्ट के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, इनपुट लेने का। इनपुट क्या लेंगे, आपको एटलीस्ट दो नंबर चाहिए तभी तो आप कंपेयर करोगे। एंटर ए एंड बी, दो नंबर आपने इसमें ले लिए, ठीक है। उसके बाद क्या है बच्चों, आपको चेक करना है। चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे डिसीजन लेना पड़ेगा, ये वाला symbol, if A is greater B, अगर ए बी से बड़ा है तो क्या हो जाए, यहाँ पे प्रिंट कर दो, ये ट्रू है, इसको प्रिंट करा दो। प्रिंट कराने के लिए आपको पता है कि रेक्टेंगल सिंबल आएगा, प्रिंट ए, ठीक है। अगर ये कंडीशन फॉल्स है, एफ लिख देते हैं, तो क्या हो जाएगा, अगर भाई ए बी से बड़ा नहीं है तो बी ए से बड़ा है, ये तो अंडरस्टूड है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख देंगे प्रिंट बी, ठीक है। अब इन दोनों को कंबाइन करके आप यहाँ पर बच्चों क्या करेंगे, एंड कर देंगे, ठीक है। एरो तो बनानी है आपको, फिर आप क्या करेंगे, स्टॉप, ठीक है। तो ये आपका क्या है, सिलेक्शन का है। एक चीज और मैं बता दूं, अभी मुझे मुझे याद आई कि आप ऐसा कभी मत करना कि यहाँ पर भी आप स्टॉप लगा दो, यहाँ पर भी आप स्टॉप लगा दो। हर एक flowchart के लिए आपका सिंगल एंट्री सिंगल एग्जिट होता है, ठीक है। सबका एक ही कॉमन स्टार्ट होगा और सबका एक ही कॉमन स्टॉप होगा, चाहे मर्जी जितने भी ब्रांचेज आप बना लो, ठीक है। यहाँ पे जितनी मर्जी कंडीशंस हो जाती, बट यहाँ पर आप ऐसा मत करना कि यहाँ स्टॉप कर दो, यहाँ स्टॉप कर दो। एक ही स्टार्ट होगा और एक ही स्टॉप होगा, और ये आपका सिलेक्शन था, ठीक है बच्चों। अब हम नेक्स्ट जो करेंगे वो करेंगे आइट्रेशन वाला। अब हम इसमें करेंगे इटरेटिव और रिपीटेटिव के अंदर कि आपको मान लो किसी भी नंबर का फैक्टोरियल निकालना है। <coughs> ड्रॉ ए flowchart, अभी बताती हूँ फैक्टोरियल भी क्या होता है। Draw a flowchart for calculating factorial of a number, of a number, ठीक है। आपको flowchart बनाना है जिसको आपको, जिसमें आपको फैक्टोरियल कैलकुलेट करना पड़ता है। तो फैक्टोरियल पहले तो ये समझ लो कि फैक्टोरियल क्या होता है बच्चों। अब मान लो आपको मैंने बोला कि एक नंबर है पाँच, इसका फैक्टोरियल निकालना, तो फैक्टोरियल कैसे निकालेंगे बच्चों हम हम निकालेंगे इसका one into two into three into four into five, ठीक है। हम इन सब का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे कहाँ तक, फाइव तक, तो ये क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल हो जाएगा। तो इस चीज को आपको बार बार लिखना है। तो हम बना लेते हैं इसका flowchart. Start, स्टार्ट के बाद आपको नेक्स्ट क्या करना है, इनपुट डालनी है ना, नंबर एंटर कर दो भाई, एंटर नंबर, एन आपने एंटर कर दिया, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया, यहाँ पर, यहाँ पर आपको क्या करना, प्रोसेसिंग करानी है। प्रोसेसिंग के बीच में आपको क्या क्या करना बच्चों, एक तो आपको आई की वैल्यू सेट करनी है, ठीक है, क्योंकि देखो मैंने आपको बताया था, एक बार मैं इसका लॉजिक लिख दूं। अब हमारा पास क्या है, आई की वैल्यू आपने वन इनिशियलाइज की है। इसके लिए एक कोडिंग लिख लेते हैं। कोडिंग में क्या लिखा हमने कि जैसे आई की वैल्यू वन है, वाइल लूप लगाया आपने I less than equal to N और I equal to I into one और आई प्लस प्लस, तो क्या होगा, पहली बार आई की वैल्यू वन है तो वन इंटू वन वन हो जाएगा। उसके बाद आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, फिर क्या हो जाएगा, टू इंटू वन हो जाएगा, तो ये टू हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, फिर थ्री इंटू टू हो जाएगा। इस तरीके से क्या करेगा ये, पहले इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करेगा, फिर इन दोनों का करेगा, फिर इन दोनों का करेगा और फिर इन दोनों का करेगा। इस तरीके से ये इसका आंसर कैलकुलेट करेगा, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर आपने क्या किया, I less than I equal to one किया, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पर कंडीशन क्या लगाई बच्चों, I less than equal to N. अगर आई की value less than equal to N है, हाँ है, अगर यस है तो यस के टाइम पर आपको क्या करना है, ये दोनों के दोनों स्टेप आपको यहाँ लिखने, I equal to I into one और I equal to I plus one, ठीक है। और अगर यही कंडीशन आपकी फॉल्स हो जाती है, नो है, तो क्या करना है आपको, प्रिंट कर दो भाई यहाँ पे सिंपल, ठीक है, प्रिंट कर दो आप, प्रिंट आई कर दो, ठीक है। अब दोनों स्टेप में आपने यहाँ पे काम कर लिया। उसके बाद क्या होगा, <clears throat> यहाँ पर देखो I equal to I into one और आई प्लस वन, फिर नेक्स्ट टाइम कहाँ जाएगा ये, नेक्स्ट टाइम फिर वापस ये यहाँ आएगा, फिर ये कंडीशन चेक करेगा। ये क्या कब तक चलता रहेगा, जब तक आपकी कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती। फॉल्स हुई तो आपने यहाँ पर आई की वैल्यू प्रिंट करा दी और यहाँ पे लिख दिया आपने स्टॉप, ठीक है। नजर आ रहा है? हाँ थोड़ा बहुत बच्चों नजर आ रहा है। मैं इसको थोड़ा ऊपर कर लेती हूँ, एरो छोटा कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा प्रिंट आई, ठीक है, और यहाँ पर लिख दिया मैंने स्टॉप, फाइन। तो ये क्या हुआ, ये रिपीटेटिव हो गया ना, ये वाला जो पार्ट है आपको बार बार करना पड़ रहा है। कब तक करना पड़ रहा है, जब तक ये कंडीशन आपकी ट्रू है। जैसे ही फॉल्स हो जाएगी तो आप, आपका फैक्टोरियल आ ही जाएगा, तो फैक्टोरियल आपको प्रिंट कर देना है। ये था बच्चों आपका बेसिक कॉन्सेप्ट कह सकते हो आप Programming के algorithm और flowchart के बारे में। तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं <coughs> अगर आप कॉम्पिटिटिव टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको flowchart की डेफिनेशन पूछ ली जाएगी, इन सिंबल्स का डिस्क्रिप्शन पूछ लिया जाएगा, जो मैंने सेट ऑफ स्टेटमेंट्स बताई थी कि तीन तरीके के स्टेटमेंट्स को आप एग्जीक्यूट करते हैं वो पूछ लिया जाएगा, जिसमें सीक्वेंस, सिलेक्शन और इटरेटिव है। अगर आप Btech के बच्चे हैं या MCA BCA के बच्चे हैं या Mtech के बच्चे हैं, वहाँ पर तो आपको flowchart बनाने के लिए दिया जाएगा बच्चों, आपको एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम दी जाएगी और आपको उसका flowchart बनाना है। तो ये था बच्चों आज का टॉपिक। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि फ्यूचर में आपको ऐसे वीडियोस मिलते रहें तो आप बेल आइकन को प्रेस कर दें। उसका फ़ायदा क्या होगा कि बेल आइकन जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो जैसे ही मैं यहाँ पर वीडियो अपलोड करूँगी आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।